क्या गब्बर फिर चड़ेंगे घोडी? मिताली राद से शादी की खबरे हुई तेज भारती क्रिकेटर ने खुद बताया दोस्तो भारती क्रिकेटर टीम के दिगज ओपनर बलेबाज शिकरधवन का क्रिकेटिंग करियर अब धलान की ओर बढ़ चला है टीम इंडिया में लंबे समय से उनकी वापसी नहीं हो पाई है और अब इसकी उम्मीदे भी कम नजर आ रही है वहीं IPL 2024 में शिकरधवन पंजाब किंग्स की कप्तानी कर रहे थे लेकिन बीच सीजन में चोड की कारण टूनामेंट से उन्हें हटना पड़ा लेकिन क्रिकेट से दूर शिकरधवन इन दिनों अपने शो को लेकर चर्चा में है इसी शो में धवन ने खुद से जुड़ी एक अफवा को लेकर खुलासा किया है बता दें पंजाब किंग्स के कप्तान शिकर धवन ने बताया कि उन्होंने एक बार ये अफवा सुनी थी कि उनकी शादी भारतिय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान मिताली राज से हो रही है धवन ने बताया कि ये उनके बारे में अजीब अफवाव में से एक थी महिला क्रिकेटर की दिगज खिलाडी रह चुकी मिताली राज रिटायर्मेंट के बाद कॉमेंटरी और मेंटोर्शिप में अपनी दूसरी इनिंग बखू भी निबा रही है वो महिला प्रीमियर लीग में गुजराट जाइंट्स की मेंटोर हैं इस बातचीत के दुरान धवन ने डेली कैपिटल्स के कप्तान और भारती स्टार रिशप पंद की भी तारीफ की जिन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दोचाच चौबिस के लिए भारती टीम में शांदार वापसी की है उनके बयान की बात करें तो धवन ने कहा जिस तरह से उन्होंने दुरगटना के बाद अपने रिहाब और चोटो को संभाला है उसकी मैं सरहाना करना चाता हूं उन्हेंने जो सकरात्मक और मजबूती दिखाई वो ला जवाब है वो वापस आए इंस्टेबल में वो नवे स्थान पर रही धवनी सीजन में सिर्फ पांच मैचों में बैदान पर उतर पाये जिसमें उन्होंने 30 की ओसत के साथ 125 के स्ट्राइक रेट से 152 रन बनाए अब अगले साल मेगा ऑक्शन में पंजाब उन्हें अपने पास रखती है ये देखना देलिचस पहोगा